Hello you all, welcome back to my YouTube channel. This is Tuba and अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। मैं आज ये ब्यूटीफुल सा मेकअप लुक आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, जो कि आप कहीं भी अटेंड करने जा रहे हो ना, कोई भी फंक्शन में, कोई भी वेडिंग लुक, कोई भी फेयरवेल, हर जगह ये वाले लुक है ना आपका चल जाने वाला है। तो चलिए इस मेकअप लुक को स्टार्ट करते हैं। मेकअप करने से पहले अच्छे से स्किन को क्लीन कर लेना है एंड सारा स्किन केयर कर लें, उसके बाद ही यहाँ पे मेकअप के स्टेप्स फॉलो करें। सबसे पहले यहाँ पे मैं कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ अपने आईलिड पे। आज मैं फर्स्ट है ना आई मेकअप करने वाली हूँ। मैंने सोचा है एकदम ही सॉफ्ट पिंक सा आई मेकअप रखने वाली हूँ एंड उसके साथ है ना मैं पिंक सा लिपस्टिक रखने वाली हूँ ताकि मेरे इस साड़ी पर जाए। ये रोज़ गोल्ड साड़ी है एंड इस पर हर मेकअप लुक है ना बहुत ही अच्छे से चला जाने वाला है। तो यहाँ पे मैंने अपने आइज़ को पिंक टच दे दिया है आई शेडो को। उसके बाद मैं लैश लाइन से एकदम ही सटा सटा के है ना ब्लैक थोड़ा सा स्मोकी करने का ट्राई कर रही हूँ ताकि वो ज़्यादा प्रिटी लगे। पिंक है ना पूरा प्रिटी नहीं लगता है, तो उसे हल्का हल्का सा मैं ब्लैक स्मोकी कर दूँगी। उसके ऊपर से मैंने हल्का हल्का सा पिंक शिमर लगा लिया है एंड then उसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। देन यहाँ पे मैं ले रही हूँ शुगर का थ्री इन वन पैलेट। इसमें सारे हाइलाइटर्स के शेड हैं। मैं अपने इनर कॉर्नर को हाईलाइट करूँगी, इससे जो आई मेकअप लुक होता है ना वो बहुत ज़्यादा इन्हांस हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे मैं अपने आईब्रो को फिल इन कर रही हूँ। आईब्रो को फिल इन करने के लिए हमेशा ही ब्राउन कलर लें, ब्लैक कभी ना लें। देन मैं मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ, अच्छे से कोट कर लिया है मैंने लैशेज़ को। अब चलते हैं स्किन केयर पे। स्किन केयर के लिए यहाँ पे मैं ले रही हूँ सिटाफिल का मॉइस्चराइज़र लोशन। जितने भी प्रोडक्ट्स मैं यूज़ कर रही हूँ ना सब नीचे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, तो आप उधर से चेक कर सकते हैं। मॉइस्चराइज़र को फेस के साथ साथ आपको अपने पूरे नेक पे भी अप्लाई करना है, क्योंकि आप नेक पे भी तो मेकअप करते हो। एंड फॉर प्राइमर यहाँ पे मैं लैक्मे का प्राइमर ले रही हूँ। मैं जहाँ जहाँ पे मेरे पोर्स है ना वहाँ वहाँ पे मैं प्राइमर अप्लाई कर दूँगी ताकि जो मेरा बेस हो वो बहुत ज़्यादा स्मूथ हो एंड बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हो। यहाँ पे मुझसे कुछ ज़्यादा ही प्राइमर लग गया था, तो चलिए इसे सेटल करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे फॉर फाउंडेशन मैं यूज़ करने वाली हूँ मेबेलिन फिट मी का फाउंडेशन, जो कि बहुत ही अच्छा फाउंडेशन है, twenty four hour coverage foundation है ये। लेकिन इस फाउंडेशन में मैं मिक्स करूँगी अपना मॉइस्चराइज़र, क्योंकि मेरी स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई है। अगर आप लोगों में से किसी की स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई है तो हमेशा अपने फाउंडेशन पे मॉइस्चराइज़र को अप्लाई करें, मिक्स करें एंड देन अपने फेस पे उसको पुट करें, तो आपका जो फाउंडेशन का फिनिश होगा ना वो बहुत ही अच्छा होगा, बहुत ही क्लियर होगा। एंड जब मैं फाउंडेशन को मिक्स कर रही थी ना, फाउंडेशन एंड कंसीलर दोनों को, तो मेरा कैमरा ऑफ हो गया था एंड मुझे पता ही नहीं चला था। तो चलिए आगे के स्टेप्स पे चलते हैं। उसके बाद मैं अपने फेस को आज बेक करूँगी। बेकिंग करना आपके फेस के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, कॉम्पैक्ट से अच्छा कि आप बेक करो। अगर आपका कुछ इंपॉर्टेंट कोई फंक्शन में आप जा रहे हो, किसी वेडिंग में जा रहे हो तो बेक कर लो, उसके बाद सारे प्रोसेस को अप्लाई करो। देन मैं यहाँ पे कॉन्टोर अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि मैं खा खा के बहुत ही ज़्यादा चबी हो गई हूँ, तो उसके लिए मुझे कॉन्टोर की बहुत ही ज़्यादा नीड है। अच्छे से कॉन्टोर को अप्लाई करेंगे।
हर जगह पे। देन यहाँ पे जो बेकिंग किया था मैंने वो हटा लेंगे। ऊपर में मेरा कॉन्टोर लगा ही हुआ था एंड मुझे पता ही नहीं चला, बाद में मुझे पता चला कि मेरा कॉन्टोर तो ऊपर में लगा हुआ है, तो उसे भी बाद में ब्लेंड करेंगे। उसके बाद मैं चलती हूँ ब्लश पे। ब्लश के लिए मैं यहाँ पे पीची सा शेड लिया है मैंने, वही जो शुगर का थ्री इन वन पैलेट था ना उसी में से, एंड मैं इसे अपने चिक्स पे अप्लाई कर दूँगी, नोज़ पे अप्लाई करूँगी, चिन पे अप्लाई करूँगी। इससे आपको बहुत ही नेचुरल फिनिश मिलता है। देन यहाँ पे हाईलाइटर अप्लाई करूँगी अच्छे से अपने चिक्स पे, नोज़ पे एंड अपर लिप्स पे, चिन पे, हर जगह पे हाइलाइटर को रख देना है ताकि आपका फेस एकदम ही चमचमाता हुआ लगे। एंड कहीं भी जाओ तो सिर्फ आप ही चमको। चलिए लिप लाइनर पे चलते हैं। लिप को आउटलाइन करेंगे लिप लाइनर के साथ। मैं पहले है ना एकदम ही डायरेक्ट लिपस्टिक अप्लाई कर लेती थी, लेकिन जब से मुझे लिप लाइनर का कॉन्सेप्ट पता चला है ना तब से मैं हमेशा लिप लाइन करके देन लिपस्टिक लगाती हूँ। इससे आपके लिप्स पूरे फुल फुल लगेंगे एंड बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेंगे। फॉर लिपस्टिक यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ लैक्मे का नाइन टू फाइव लिपस्टिक। ना ही इसका शेड एकदम ही चटक पिंक है एंड ना ही इसका शेड एकदम ही लो है, बीच में है, एकदम ही कोरल सा पिंकिश सा शेड है। तो ये रहा मेरा फाइनल फिनिश लुक। आप लोग नीचे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको कैसा लगा ये लुक।
ये लुक दिखने में जितना सिंपल एंड प्रिटी लग रहा है ना, उतना ही ये लुक ब्यूटीफुल भी है। मैंने साड़ी के साथ इसको कैरी किया है, आप कोई और ड्रेस के साथ भी इस लुक को कैरी करोगे तो बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लगने वाला है। सो ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप आप लोगों को अच्छी लगी होगी। मैं मिलती हूँ अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Bye bye.